एक्टर और कॉमेडियन सुनिल ग्रोवर आज 46 साल के हो गए हैं। लगबग 16 फिल्मों का हिस्सा रहे सुनिल को बड़ी पहचान कॉमेडी नाइट्स विद कपिल शर्मा शो से मिली थी। हर्याना में जन में सुनिल ठीटर के पढ़ाई कर किस्मत आज माने मुंबई आ गए। शुरुवात में उन्हें लगा कि यहां काम आसानी से मिल जाएगा। इसी ना समझी की वज़े से उन्हें बहुत स्ट्रगल करना पड़ा। रिजेक्शन की वज़े से उन्होंने इंडस्ट्री छोड़ने का प्लान भी बना लिया था। हलाकि जैसे तैसे कड़ी महनत के दम पर उन्होंने इंडस्ट्री में अपनी जगाय बनाई। कॉमेडी नाइट्स विद कपिल शर्मा शोओ में उन्हें बहुत पॉपुलरिची मिली। शोओ से जाधा वो कपिल के संग अपनी लडाई की वज़े से चर्चा में रहे। जब कपिल की टीम औस्ट्रेलिया से एक शोओ करकर लोट रही थी तब प्लाइट में सुनिल और कपिल के बीच लडाई हो गई। जिसके बाद सुनिल ने शोओ छोड़ दिया और उसके साथ कुछ और को एक्टर्स ने भी कपिल शर्मा शोओ छोड़ दिया। उनका कहना था कि कपिल शोओ के बाकी लोगों से जानवरों जैसा बरताव करते हैं। कपिल ने एक पोस्ट के जरीए उनसे माफी भी मांगी थी। इस लडाई के बाद सुनिल ग्रोवर ने कपिल शर्मा शोओ में वापसी नहीं की। ऐसे ही और वीडियोस के लिए बने रहिए पत्रिका इंटेटेन्मेंट पर।